પહેલા તબક્કાના ચૂંટણી પ્રચારના અંતિમ તબક્કામાં પ્રધાનમંત્રી નરેન્દ્ર મોદી સુરત ખાતે ભવ્ય રોડ શો કર્યા બાદ જનસભાને સંબોધી. અહીંયા તેઓએ લોકોને આતંકવાદ મુદ્દે સાવધાન રહેવાની વાત કરી વિરોધીઓ પર નિશાન ટાંક્યું. તેઓએ સુરત અને અમદાવાદ ખાતે થયેલા સિરિયલ બોમ્બ બ્લાસ્ટની યાદ તાજી કરતા જણાવ્યું કે અહીંયા પણ આપણે આતંકવાદનો શિકાર થઈ ચૂક્યા છે અને હવે જો સાવધાની નહીં રાખીએ તો ફરી પાછી એવી જ સ્થિતિ નિર્માણ થઈ શકે છે. એમણે વિશાળ જનમેદનીને સંબોધતા અનેક મુદ્દે લોકોને જાગૃત થવાની વાત કરી અને વિરોધીઓ પર પ્રહાર કર્યા.
आज मैं आपसे बात कर रहा हूं तो मुझे चौदह साल पहले देश पर हुए सबसे बड़े आतंकी हमले की तस्वीरें भी याद आ रही है। मुंबई पर पाकिस्तान से आए जिन आतंकवादियों ने हमला किया था, वो इस समय भी चल रहा था। कल देश और दुनिया ने 26 नवंबर आतंकी हमले के शहीदों को श्रद्धांजलि दी है। साथियों, मुंबई में जो हुआ वो आतंक की पराकाष्ठा थी, लेकिन हमारा गुजरात भी लंबे समय तक आतंक के निशाने पर रहा है। सूरत हो, अहमदाबाद हो, इन शहरों में सीरियल बम धमाकों में बहुत से गुजरात के मेरे भाई बहन मारे गए थे। कुछ महीने पहले अहमदाबाद कोर्ट ने इन गुनहगारों को गंभीर सजा दी है। गुजरात चाहता था कि आतंक का ये खेल खत्म होना चाहिए। भाजपा सरकार ने यहां गुजरात में आतंक के स्लीपर सेल पर बड़ी बारीकी से कार्रवाई की। यहां हम गुजरात में आतंकियों को पकड़ते थे, उन पर कार्रवाई करते थे, लेकिन साथियों, कोई भूल नहीं सकता कि कैसे तब दिल्ली में बैठी कांग्रेस सरकार आतंकियों को छुड़ाने में अपनी पूरी ताकत लगा देती थी। हम कहते रहे कि आतंक को टारगेट करो, लेकिन कांग्रेस की सरकार आतंक को नहीं, मोदी को टारगेट करने में लगी रही। परिणाम यह हुआ कि आतंकियों के हौसले बढ़ते गए। देश के हर बड़े शहर में आतंकवाद सिर चढ़कर बोलने लगा। आप याद करिए, दिल्ली में जब बाटला हाउस एनकाउंटर हुआ तो कांग्रेस के नेता आतंकियों के समर्थन में रोने लगे, रोने।
कांग्रेस आतंकवाद को भी वोट बैंक की नजर से देखती है, तुष्टीकरण की दृष्टि से देखती है। और सिर्फ कांग्रेस ही नहीं है, अब तो ऐसी भांति भांति के दल पैदा हुए हैं। ये दल भी शॉर्टकट की राजनीति में यकीन करते हैं। उनको तो सत्ता की भूख भी जरा तेज है, वो वोट बैंक की राजनीति करने पर उतारू हैं, एपीजमेंट तुष्टिकरण के पॉलिटिक्स में इंटरेस्टेड हैं। कुछ लोगों को बुरा न लग जाए, अपनी वोट बैंक को दिक्कत न हो जाए, इसलिए भयंकर से भयंकर आतंकी घटना के बावजूद भी ये तुष्टिकरण की राजनीति करने वाले सारे दल, उनके मुंह पे ताला लग जाता है, चुप्पी साध लेते हैं।
ભારત.